हेलो स्टूडेंट्स, आपकी बैक टू बैक खूब सारी वैकेंसीज आती जा रही है। बैंकिंग के बहुत सारे फॉर्म भर चुके हो, पेपर दे चुके हो और उससे भी ज़्यादा फॉर्म अभी आपने भरने हैं और पेपर देने हैं। तो स्टूडेंट्स, ये समय जो है एक बैंकर के लिए एक बहुत बेहतरीन समय होता है। और अगर मैं बात करूं इंश्योरेंस सेक्टर की, इंश्योरेंस सेक्टर की वैकेंसीज का कोई पैटर्न नहीं है, वो कभी भी आ जाती है। और लकीली इस बार आपकी जो इंश्योरेंस की वैकेंसीज आ रही हैं वो बैंकिंग के साथ ही आ गई। तो आप सब जानते हैं कि आपका बैंकिंग हो या इंश्योरेंस हो, दोनों एग्जाम्स को कंडक्ट करने वाला कौन है? IBPS। IBPS कंडक्ट करता है आपके सभी बैंकिंग और इंश्योरेंस एग्जाम्स को, जिस वजह से इन दोनों एग्जाम्स का syllabus भी सेम होता है। आपका वही प्रीलिम्स होता है, फिर mains होता है, ठीक है, बिल्कुल सेम पैटर्न का रहता है आपका बैंकिंग और इंश्योरेंस सेक्टर का। और ऑलरेडी जब आप पूरी फॉर्म में हो, बैंकिंग सेक्टर के एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हो, SBI की वैकेंसीज भी आपकी बस बहुत जल्द कभी भी अनाउंस हो सकती है। तो कहाँ आप सब वेट कर रहे थे SBI PO की वैकेंसीज की, जो आनी ही है बस कुछ दिनों में। बट साथ ही साथ एक और मौका आप सबको मिल रहा है फॉर्म भरने का, वो है NICL। Okay, तो NICL ने असिस्टेंट पोस्ट की रिक्रूटमेंट अनाउंस करी है और आज मैं आपको सारी डिटेल्स बताऊंगी कि इसके लिए क्या एज रिक्वायर्ड है, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, क्या एग्जाम पैटर्न है, ताकि आप समझ सको कि आप इसका फॉर्म फिल कर सकते हैं या नहीं फिल कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं Important Dates से। <clears throat> आपकी Important Dates क्या हैं देखिए, online examination sorry online registration जो है वो आपकी 24 अक्टूबर से स्टार्ट हो रही है और आपकी Online Registration की और एप्लीकेशन फीस पे करने की लास्ट डेट है आपकी 11 नवंबर। ऑनलाइन फीस पे होती है, रजिस्ट्रेशन करते हो साथ ही साथ ऑनलाइन फीस पे भी आपकी हो जाती है। तो 11 नवंबर से पहले आपको इस फॉर्म को फिल करना है। इसका ये मतलब नहीं है कि आप 10 और 11 को फिल कर रहे हैं। कोशिश करिए 6, 7, 8 नवंबर तक आप इस फॉर्म फिलिंग को डन कर दो, फीस भी पे कर दो, क्योंकि लास्ट डेज में बहुत प्रॉब्लम होती है। वेबसाइट खोलते हो, दो दो तीन तीन घंटे बैठे रहते हो, वो लोड ही होती रहती है, हैंग होती रहती है, क्योंकि लास्ट डे पे बहुत बच्चे फॉर्म भर रहे होते हैं और उसका रिजल्ट कुछ भर पाते हैं और कुछ नहीं भर पाते हैं। तो ऐसी सिचुएशन फेस करने से बेटर है कि आप समय में फॉर्म भरिए ताकि आपको ऐसी सिचुएशन का सामना करना ही ना पड़े, ठीक है। तो 11 नवंबर से पहले आपने इस फॉर्म को फिल करना है, तो एक तरह से 8 नवंबर तक भर लेना इस फॉर्म को हर हालत में। और आपका जो online exam है उसकी डेट है थर्टीएथ नवंबर, ठीक है।
और जो आपका फेज टू यानी मेंस है उसकी डेट है 28 दिसंबर, यानी अप्रॉक्सीमेटली महीने का गैप है दोनों एग्जाम्स के बीच में। बाकी इसके कॉल लेटर्स कब आएंगे, मतलब फेज वन का कॉल लेटर और फेज टू का कॉल लेटर आमतौर पे देखो 10-12 दिन पहले आ जाते हैं, ठीक है। तो एग्जैक्ट डेट जो है वो आपको बाद में ही बताएंगे कि कब इसके कॉल लेटर आ रहे हैं। तो ये इंपॉर्टेंट डेट्स है, ओके। अभी आपका जो है अक्टूबर का समय चल रहा है, खत्म होने वाला है अक्टूबर, और एक महीना पूरा पूरा आपके पास है इसकी तैयारी करने का, ठीक है। आप प्री की तैयारी तो एक महीने में कर सकते हैं, बाकी मेंस के लिए थोड़ा हाई लेवल का पढ़ना है तो मेंस के लिए आपको एक और महीना मिल जाएगा। तो टोटल आपके पास दो महीने का समय है इस एग्जाम के लिए। और कई बार अगर कोई डेट क्लैश होती है, क्योंकि ऑलरेडी इस समय हर वीकेंड पे आपका कोई ना कोई पेपर है, अगर कोई डेट क्लैश होती है तो कई बार डेट भी चेंज हो जाती है, बट अभी नोटिफिकेशन में ऐसा कुछ नहीं लिखा हुआ, तो आप ये डेट्स ही मान के चलिए, ठीक है। स्टिल आपके पास वन टू टू मंथ्स का समय है, वन मंथ आपके पास है प्री के लिए और टू मंथ्स का समय है आपके पास मेंस के लिए, ओके। और इस समय में आप बहुत अच्छे से तैयारी कर सकते हैं इस एग्जाम की, क्योंकि ये असिस्टेंट पोस्ट का पेपर है जिसमें आपका डिफिकल्टी लेवल भी बहुत ज़्यादा नहीं होने वाला, इजी लेवल होगा आपके पेपर का, बहुत आसान लेवल रहेगा, क्योंकि असिस्टेंट में आपका पेपर जो है वो ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं आता है। तो आपके लिए ये एक बहुत बढ़िया अपॉर्चुनिटी रहेगी। और ये आपकी स्टेट वाइज वैकेंसीज है पूरी नोटिफिकेशन में, ठीक है। टोटल 500 वैकेंसीज की रिक्रूटमेंट हो रही है। तो ये आंध्र प्रदेश, अरुणाचल, असम, बिहार, छत्तीसगढ़, गोवा, गुजरात, हरियाणा, हिमाचल, झारखंड, कर्नाटका, केरला, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, मणिपुर, ठीक है, और भी बहुत सारी है। और इन सबकी ना एक रीजनल लैंग्वेज भी है, क्योंकि आपका असिस्टेंट पेपर जो होता है उसमें एक लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी टेस्ट भी होता है। तो आपको हर स्टेट या यूनियन टेरिटरी की लैंग्वेज बताई हुई है। जैसे कि आपकी हरियाणा के लिए जो लैंग्वेज है वो हिंदी है, हिमाचल के लिए भी आपकी हिंदी लैंग्वेज है, ठीक है। तो उसके बाद बिहार के लिए भी आपकी हिंदी लैंग्वेज है। तो मतलब नॉर्थ जो आपकी स्टेट्स है उनकी तो मैक्सिमम हिंदी है। उसके बाद मेघालय, मिजोरम, नागालैंड, उड़ीसा, पंजाब, पंजाब के लिए पंजाबी है, राजस्थान हिंदी, सिक्किम, तमिलनाडु और तेलंगाना। तो ये सारी टोटल वैकेंसीज हैं आपके सामने, सबकी लैंग्वेज इन्होंने बता दी है। सिक्किम के अगर आप है तो नेपाली और इंग्लिश रीजनल लैंग्वेज वहाँ की चलती है, ठीक है। तो ये आपका वैकेंसीज का सारा डिस्ट्रीब्यूशन है। उसके बाद आपका त्रिपुरा, उत्तर प्रदेश, यूपी की भी हिंदी है, उत्तराखंड, वेस्ट बंगाल, अंडमान निकोबार, चंडीगढ़, चंडीगढ़ में हिंदी पंजाबी दोनों चलेगी, दिल्ली के लिए हिंदी, जम्मू कश्मीर, लद्दाख और पौंडीचेरी।
ठीक है, ये यूटीज है सारी लास्ट में आपकी। तो स्टूडेंट्स अब आपका एग्जामिनेशन पैटर्न क्या है? तो जैसा कि आप सब जानते हैं फेज वन एग्जामिनेशन जो कि नवंबर में होना है और फेज टू एग्जामिनेशन जो कि दिसंबर में होना है। फेज वन यानी कि प्रिलिमिनरी एग्जाम, वही बैंकिंग वाला सिस्टम, इंग्लिश, रीजनिंग और मैथ्स, ठीक है। और आपके 30 क्वेश्चन इंग्लिश के, 35 क्वेश्चन रीजनिंग के और 35 क्वेश्चंस आपके मैथ्स के। वेटेज आपकी वही 30 मार्क्स इंग्लिश, 30, 35 मार्क्स रीजनिंग और 35 मार्क्स आपके मैथ्स। और सेक्शनल टाइम लिमिट आपको मिलेगा 20 मिनट आपको हर सेक्शन के लिए मिलेंगे। जैसे 20 मिनट पूरे होंगे आपका सेक्शन लॉक हो जाएगा। और टोटल पेपर आपका जो है वो एक घंटे का है, 100 सवाल और 100 नंबर। ओके, तो बाकी रीजनिंग और मैथ्स के क्वेश्चन तो आपको इंग्लिश और हिंदी दोनों भाषा में मिलेंगे, पर इंग्लिश का सेक्शन आपको सिर्फ इंग्लिश भाषा में ही मिलेगा, ऑब्वियस ही बात है ये तो। अच्छा, इसके बाद आपका जो फेज टू मेन एग्जामिनेशन है उसमें आपका reasoning, English, maths, general awareness और कंप्यूटर, मतलब रीजनिंग, इंग्लिश और मैथ्स तो आ ही रहा है, उसके अलावा आपका जनरल अवेयरनेस और कंप्यूटर भी आएगा। सभी सेक्शन जो है 40 सवाल आएंगे और सारे सेक्शन 40 नंबर के होंगे, ठीक है। 200 नंबर का पेपर है और पांचों सेक्शन जो है वो 40 सवाल और 40 नंबर। और आपको समय मिल रहा है देखो रीजनिंग के लिए, इंग्लिश के लिए और मैथ्स के लिए तो आपको 30 मिनट्स ईच मिलेंगे, पर जो आपका जनरल अवेयरनेस और कंप्यूटर है उसके लिए आपको 15 मिनट्स ईच मिल रहे हैं। तो टोटल आपका ये 2 घंटे का पेपर है, ठीक है, जो कि आपका दिसंबर में होना है। तो जिन बच्चों का प्रिलिमिनरी क्वालिफाई होगा उनको मेंस के लिए बुलाया जाएगा। और आप सब जानते हैं ये आपका बैंकिंग में क्लेरिकल में भी ऐसा ही रहता है कि अगर आपके प्रिलिमिनरी क्वालिफाई होता है तभी आपको मेंस के लिए बुलाएंगे, और प्रीलिम्स के नंबर मैटर नहीं करते हैं, नंबर मैटर करते हैं आपके मेंस के। ओके, मेंस के नंबर जो हैं आपके वो मैटर करते हैं कि फाइनल जो आपका वो मेरिट लिस्ट बनेगी वो मेंस के स्कोर के हिसाब से बनेगी। और इसके बाद आपका रीजनल लैंग्वेज टेस्ट होगा, ठीक है। जब आपका मेंस भी क्लियर हो गया उसके बाद इंटरव्यू तो होता नहीं है असिस्टेंट में। रीजनल लैंग्वेज टेस्ट जो है वो सिर्फ क्वालिफाइंग नेचर का है और इसके कोई स्कोर्स अलॉट नहीं होंगे, ठीक है। ये सिर्फ क्वालिफाई करना है आपको, ये है आपका एग्जामिनेशन पैटर्न। और एज की अगर मैं बात करूं तो आपकी एज जो है वो 21 इयर्स मिनिमम है और मैक्सिमम जो है वो आपकी कितनी है, 30 इयर्स है। तो मतलब आपका जो डेट ऑफ बर्थ है वो दो दस नाइन्टी फोर और एक दस दो हजार तीन के बीच का होना चाहिए, एंड बोथ डेज इंक्लूसिव, मतलब इन्हीं डेट्स को अगर आपका जन्मदिन है तो आप एलिजिबल हैं। तो इन दो डेट्स के बीच का आपका बर्थडे होना चाहिए, क्योंकि आपका जो एज का क्राइटेरिया है वो एज ऑन फर्स्ट अक्टूबर 2024 है। ओके, बाकी ये कुछ एज रिलैक्सेशंस आपको मिलती है। एस सी एस टी में पाँच साल की रिलैक्सेशन है, मतलब अगर आपकी उम्र 35 वर्ष तक की है तो आप फॉर्म भर सकते हैं। ओबीसी में 33 की एज तक भर सकते हो, ठीक है। डिसेबिलिटीज में आप 40 की एज तक भर सकते हैं, ठीक है। तो ये आपकी कुछ और एग्जिस्टिंग एम्प्लॉयज जो है वो भी 35 की उम्र तक इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। ओके, अब इसके बाद हम बात करते हैं आपकी educational qualification. Simple graduation, arts में करी है, कॉमर्स में करी है, मेडिकल में करी है, नॉन मेडिकल में करी है, एक सिंपल ग्रेजुएशन आपसे मांगी जा रही है। आपके पास मिनिमम क्वालिफिकेशन होनी चाहिए ग्रेजुएशन की, किसी भी डिसिप्लिन की चलेगी, ठीक है, किसी भी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी की। बस आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए कि आपने पास करा है वो पेपर एज ऑन फर्स्ट अक्टूबर 2024, ठीक है। फर्स्ट अक्टूबर 2024 से पहले का ही आपके पास प्रूफ होना चाहिए कि आपकी ग्रेजुएशन पूरी तरह से कंप्लीटेड है और आपने वो पास किया है। स्कोर का कोई क्राइटेरिया नहीं है, नंबर जितने मर्जी है चलेंगे। ओके, और आपका जो ये रीजनल लैंग्वेज टेस्ट है ना, जिसमें कि रीडिंग, राइटिंग और स्पीकिंग का होगा, मतलब आपको सिर्फ रीजनल टेस्ट के लिए बुलाएंगे, आपसे बात करेंगे उस भाषा में, ठीक है, पढ़ने को न्यूज़पेपर दे देंगे, पढ़ो थोड़ा सा, दो लाइनें लिखने को दे देंगे, ठीक है। वो सिर्फ क्वालिफाइंग है, बड़ा बेसिक सा टेस्ट होता है जिसके मार्क्स मैटर नहीं करते। पर अगर आप उस रीजनल लैंग्वेज टेस्ट को क्वालिफाई ना कर पाए, जो कि बहुत रेयर होता है, ठीक है, वो तो वही है कि आपको वो भाषा आती नहीं और आपने फिल कर दी मुझे भाषा आती है, वो वाला केस अगर आपका हुआ तो फिर आप जो है डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे। ओके, और आपको ये ध्यान रखना है कि आप जो है अपनी सारी जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस या मार्क्स अपनी Online Registration में फिल कर रहे हैं उसमें कुछ गड़बड़ नहीं होनी चाहिए, क्योंकि सिर्फ अगर आप ऑनलाइन टेस्ट में अपीयर हो गए हैं या रीजनल टेस्ट में अपीयर हो गए हैं और आपने पास कर लिया है और आपकी सिलेक्शन पक्का होगी, ऐसा नहीं है। अगर उनको लगा, आपकी सिलेक्शन से पहले उनको लगा कि आपने कोई डिटेल गलत फिल करी है, ठीक है, आपने मार्क्स गलत फिल करे हैं, असल मार्क्स देखो, एक होता है गलती से गलत फिल कर दिया, उसका तो आप एफिडेविट बाद में दे दोगे, बट एक होता है कि आपने जान के गलत फिल किया और आप कह देते हो कि हमने तो पेपर क्लियर किया है, हमारी तो रिक्रूटमेंट होगी, ऐसा नहीं होता है, ठीक है। आपने अगर पेपर क्लियर किया है, रीजनल लैंग्वेज टेस्ट क्लियर किया है और आपको जितने भी सर्टिफिकेट सबमिट करने हैं वो सारे सर्टिफिकेट्स आपके प्रॉपरली सबमिटेड हैं, ठीक है, वो अगर चेक करते हैं कोई प्रॉब्लम नहीं है किसी भी सर्टिफिकेट पे। जैसे आपने एज की रिजर्वेशन क्लेम करी है पर आपके पास सर्टिफिकेट ही नहीं है रिजर्व कैटेगरी का, तो आप उस रिलैक्सेशन को अवेल ही नहीं कर सकते। हाँ, अगर आप 28 साल के हो तब तो आप जनरल कैटेगरी में ही आ रहे हैं, है ना। पर अगर आप 32 साल की उम्र में फॉर्म भर रहे हो और आप रिजर्वेशन को क्लेम कर रहे हैं, ठीक है, तो आपको सर्टिफिकेट भी तो प्रोड्यूस करना पड़ेगा इस चीज़ का। तो मतलब ये है कि जब आप फॉर्म फिल कर रहे हैं बहुत ध्यान से फॉर्म को फिल करिए, अपना एज, अपना स्कोर, ठीक है, अपनी सारी डिटेल्स बहुत ध्यान से फिल करनी है ताकि बाद में आपको किसी भी तरह की प्रॉब्लम ना आए। और आपको मैं बार बार कह रही हूँ, असिस्टेंट का पेपर है, एक तो देखो IBPS ने लेना है तो लेवल बहुत आसान होगा, दूसरी बात असिस्टेंट का पेपर है, ठीक है, तो मतलब देखो IBPS ले रहा है जिस वजह से आप बैंकिंग की तैयारी ऑलरेडी कर रहे हो, वो भी आपको बेनिफिट हो रहा है, और असिस्टेंट का पेपर है जिस वजह से ये बहुत आसान होने वाला है। तो इस मौके को बिल्कुल नहीं गंवाना, क्योंकि आपको इसके लिए कुछ एक्स्ट्रा प्रिपेयर नहीं करना। जो प्रिपरेशन आपकी अभी चल रही है ना, उसी प्रिपरेशन से आप इस एग्जाम में अपीयर हो सकते हैं। तो ज़रूर फिल करिए और याद रखिए लास्ट डेट है इसकी 11 नवंबर, तो आपने 6-7 नवंबर तक ही इस फॉर्म को फिल कर देना है। Okay students, thank you so much. और हमारा जो बैच इस टाइम चल रहा है, जिस बैच में हम आपको कंप्लीट सारा syllabus करवा रहे हैं सभी बैंकिंग और सभी इंश्योरेंस एग्जाम्स के लिए, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में गिवन है, तो उस लिंक पे क्लिक करके आप हमारे उस बैच को रजिस्टर कर सकते हैं और इस एग्जाम की प्रिपरेशन फटाफट से कर भी सकते हैं। Okay students, thank you so much.